नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel online study with DK में। दोस्तों आज हम आपके लिए लेकर आए हैं आने वाले Uptet exam 2019 के लिए पर्यावरण अध्ययन का एक प्रैक्टिस सेट। और प्रैक्टिस सेट जो है उसका स्तर बिल्कुल यूपीटेट एग्जाम बेस्ड ही है। 30 प्रश्न हैं और इन प्रश्नों में आप अपने आप को देख सकते हैं कितना स्कोर आप यहाँ पर कर पाते हैं। तो चलिए और स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, बिरजू महाराज किस क्षेत्र के सुविख्यात कलाकार हैं? कथक नृत्य के, कथकली नृत्य के, मणिपुरी नृत्य के या मोहिनी अट्टम नृत्य के? तो बिरजू महाराज जो हैं ये ऑप्शन फर्स्ट है कथक नृत्य के। कथक नृत्य के सुविख्यात कलाकार हैं और इसकी अन्य कलाकारों में लच्छू महाराज, सितारा देवी, शोभना नारायण, चंद्रलेखा आदि भी प्रमुख हैं। चलिए अगला प्रश्न है, लेटराइट मिट्टी के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो यहाँ पर चार विकल्प हैं हमारे सामने। लेटराइट मिट्टी सामान्यतः अधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में पाई जाती है। सेकेंड है यह एक क्षारीय मिट्टी है। थर्ड है इस मिट्टी में मुख्यतः मोटे अनाज की खेती की जाती है। और फोर्थ है इस मिट्टी में चाय की कृषि भी की जाती है। तो यहाँ पर हमारा जो उत्तर होगा वो होगा ऑप्शन सेकेंड, यह एक क्षारीय मिट्टी है। भारत तथा चीन के बीच सीमा बनाने वाली रेखा है। तो भारत तथा चीन के बीच सीमा बनाने वाली रेखा कौन सी है? रेड क्लिफ रेखा, मैकमोहन रेखा, दुरंड रेखा, स्टेट फोर्ड रेखा। तो यहाँ पर जो हमारा उत्तर होगा वो रहेगा ऑप्शन सेकेंड, मैकमोहन रेखा। मैकमोहन रेखा जो है ये भारत और चीन के बीच में है। और इसी प्रकार से यहाँ पर जो रेड क्लिफ होती है ये भारत और पाकिस्तान के बीच की रेखा है। चलिए अगला प्रश्न लेते हैं, निम्न का सुमेल कीजिए। तो यहाँ पर इनका हमें उचित मेल करवाना है। तो चार विकल्प हैं, सॉरी सूची फर्स्ट है सागौन, देवदार, सुंदरी, सिनकोना। इधर है हिमालय की तराई, मध्य भारत, सुंदरबन, हिमालय के उच्च पर्वतीय क्षेत्र। तो इनका सही सुमेलन जो होगा वो यहाँ पर रहेगा ऑप्शन थर्ड। अब ऑप्शन थर्ड को यहाँ पर हम इनसे मैच करते हैं उसके अनुसार। तो ए सागौन ये हिमालय के उच्च पर्वतीय क्षेत्र हैं। बी यहाँ पर देवदार हिमालय की तराई। इसी प्रकार सी सुंदरी, सुंदरबन और सिनकोना मध्य भारत। डी जो होगा इस प्रकार। तो ये इनका एक उचित मेल यहाँ पर रहेगा।
चलिए अगला प्रश्न लेते हैं। मैथेन गैस उत्पादन वाला क्षेत्र है। तो मैथेन गैस उत्पादन वाला क्षेत्र कौन सा है? मूंगफली का खेत, कपास का खेत, धान का खेत या गेहूं का खेत? तो यहाँ पर जो हमारा उत्तर होगा धान का खेत। धान का खेत जो होता है ये मैथेन गैस उत्पादन वाला क्षेत्र है और कोयला खदानों से भी मैथेन गैस निकलती है। चलिए अगला प्रश्न लेते हैं। ताजमहल को क्षति पहुंच रही है। ताजमहल को क्षति किसकी वजह से पहुंच रही है? तो ताजमहल को जो क्षति पहुंच रही है वो पहुंच रही है मथुरा तेल शोधन शाला से निकले हुए प्रदूषकों से, और इन प्रदूषकों के कारण जो है ताजमहल का रंग धूमिल हो रहा है और जिसे स्टोन कैंसर की उपमा भी दी जाती है। चलिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा वायु प्रदूषक मनुष्य में रक्तदाब को बढ़ा देता है तथा हृदय संबंधी रोग पैदा करता है? फर्स्ट है पारा, सेकंड सीसा, थर्ड कैडमियम, फोर्थ है तांबा। तो यहाँ पर जो हमारा सही उत्तर होगा वो रहेगा ऑप्शन थर्ड कैडमियम। चलिए अगला प्रश्न है, फ्लाई एस वातावरणीय प्रदूषक है। फर्स्ट है थर्मल पावर प्लांट, सेकंड है आटा मिल, थर्ड उर्वरक संयंत्र, फोर्थ है सीमेंट उद्योग। तो यहाँ पर जो उत्तर होगा वो है thermal power plant, option first होगा यहाँ पर हमारा उत्तर। अगला प्रश्न है, कली का प्रमुख भाग जो छोटी पत्ती की भांति दिखाई देता है वह कहलाता है? स्त्री केसर, अंडाशय, बाह्यदल या बीजांड। तो उसे हम कहते हैं ऑप्शन थर्ड जो होगा बाह्यदल, इसे बाह्यदल कहा जाता है। और इसके अतिरिक्त पुष्प के अंदर पुमंग, जायंग आदि संरचनाएं भी होती है। चलिए अगला प्रश्न है, वर्तमान में कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन में किस देश का सर्वाधिक योगदान है? तो बहुत अच्छा प्रश्न है। फर्स्ट है चीन, सेकंड है अमेरिका, थर्ड यूरोपीय संघ, फोर्थ है भारत। तो कौन से देश का स्थान इसमें सबसे ज़्यादा है? तो ये है ऑप्शन फर्स्ट चीन का, क्योंकि चीन जो है ये वर्तमान में सबसे ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन करने में इसका प्रथम स्थान है और ये संपूर्ण विश्व का लगभग 24% कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जित करता है। और अमेरिका जो है इसका स्थान इसमें दूसरा है, रूस का स्थान तीसरा है और भारत का स्थान चौथा है। चलिए अगला प्रश्न है, संतुलित आहार में प्रोटीन युक्त पदार्थों का होना आवश्यक है क्योंकि? अब क्यों आवश्यक होता है? तो आवश्यक इसलिए होता है क्योंकि प्रोटीन युक्त पदार्थ जो होते हैं ये शरीर की वृद्धि के लिए भी आवश्यक होते हैं, ऊर्जा की उत्पत्ति में भी अधिक उपयोगी होते हैं और ये शरीर में स्फूर्ति बनाए रखते हैं। और फोर्थ रहेगा उपरोक्त सभी, तो ऑप्शन फोर्थ हो जाएगा यहाँ पर हमारा उत्तर।
इस बीमारी की दवाई सिनकोना नामक पेड़ की छाल से बनती है और इस बीमारी को दूर करने के लिए तालाबों, जलाशयों में मछलियां पाली जाती है। यह बीमारी है, तो ये कौन सी बीमारी होती है? तो ये बीमारी जो होती है ये मलेरिया होती है। और मलेरिया के मच्छरों को खाने के लिए जो मछलियाँ होती हैं, गैम्बूसिया मछलियाँ, वो भी पाली जाती है। चलिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा पौधा मरुद्भिद पौधा है? तो मरुद्भिद पौधा जो है ये कौन सा पौधा है? फर्स्ट है सरसों, सेकंड अमरवेल, थर्ड करील, फोर्थ है नीम। तो यहाँ पर जो हमारा उत्तर होगा वो रहेगा ऑप्शन थर्ड करील। ये हमारे यहाँ पर सही उत्तर है, क्योंकि करील जो है एक मरुद्भिद पौधा है और ये मरुस्थलीय क्षेत्र में पाया जाता है और साथ ही साथ इसकी पत्तियाँ मोटी होती है। कुत्ता मछली का आवास है, तो कुत्ता मछली का आवास कहाँ होता है? नदी, तालाब, झील या समुद्र। तो कुत्ता मछली जो है जिसे डॉग फिश कहते हैं ये समुद्र में पाई जाती है। ऑप्शन फोर्थ हो जाएगा हमारा उत्तर। कोई वित्तीय बिल प्रस्तावित हो सकता है, कोई वित्तीय बिल प्रस्तावित हो सकता है केवल लोकसभा में, केवल राज्यसभा या एक साथ दोनों सदनों में या संसद के संयुक्त अधिवेशन में। कौन सा यहाँ हमारा उत्तर रहेगा? तो यहाँ हमारा जो उत्तर होगा वो होगा ऑप्शन फर्स्ट, केवल लोकसभा में, क्योंकि वित्तीय बिल केवल लोकसभा में प्रस्तुत हो सकता है और वित्त विधेयक या धन विधेयक केवल लोकसभा में प्रस्तुत किए जाते हैं, ये राज्यसभा में प्रस्तुत नहीं किए जाते हैं। अगला प्रश्न है, समुद्री समीर कब चलती है? तो समुद्री समीर जो है ये कब बहती है या कब चलती है? रात्रि के समय, दिन के समय, दिन एवं रात्रि के समय या उपरोक्त में से किसी भी समय नहीं। तो ये चलती है ऑप्शन सेकंड जो होगा दिन के समय। समुद्री समीर दिन के समय बहती है, इसलिए दिन के समय समुद्र का तापमान स्थल की अपेक्षा कम होता है, जिससे समुद्र में उच्च वायुदाब तथा स्थलीय भाग में निम्न वायुदाब की स्थितियां बन जाती है। चलिए अगला प्रश्न लेते हैं, अधिकतम ऑक्सीजन किससे उपलब्ध होती है? तो अधिकतम ऑक्सीजन जो है वो किससे उपलब्ध होती है? फर्स्ट है रेगिस्तान, सेकंड है हरे मंगल और थर्ड है घास के मैदान, फोर्थ है पादप प्लवक पुंज। तो यहाँ हरे मंगल के बजाय हरे जंगल है ये, तो ये थोड़ा सा मिसप्रिंट यहाँ पर हो चुका है लिखने में, तो हरे जंगल। तो यहाँ पर जो हमारा उत्तर होगा ये पादप प्लवक पुंज, ऑप्शन फोर्थ जो होगा ये हमारा यहाँ पर सही उत्तर होगा, क्योंकि अधिकतम ऑक्सीजन जो है वो पादप प्लवक पुंज से उत्पन्न होती है और एक तरह के शैवाल होते हैं जो O2 के स्थिरीकरण में भी सहायता करते हैं। चलिए अगला प्रश्न है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड के साथ सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कोड का प्रयोग करके सही उत्तर चुनिए। तो सूची हमारे सामने है, यहाँ पर बांधवगढ़ हिमाचल प्रदेश, बांदीपुर गुजरात, रोहला मध्य प्रदेश, गिर राष्ट्रीय उद्यान है और राष्ट्रीय उद्यान को उनके राज्य से हमें यहाँ पर मिलाना है, तो यहीं पर मिला लेते हैं। बांधवगढ़ जो है ये मध्य प्रदेश, इसी के साथ बांदीपुर ये कर्नाटक, रोहला यह है हिमाचल प्रदेश और गिर गुजरात। तो इस प्रकार से हमें यहाँ पर इनको सुमेलित करना है, ये इनका एक सही सुमेलन है। अब यहाँ पर इसके विकल्प को देख लेते हैं, कौन सा विकल्प यहाँ पर उत्तर के रूप में रहेगा। तो यहाँ पर हमारा जो उत्तर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन फर्स्ट। चलिए अगला प्रश्न है, वन महोत्सव किसने प्रारंभ किया था? तो वन महोत्सव जो है ये प्रारंभ किसने किया था? जवाहरलाल नेहरू ने, के एम मुंशी ने, राजेंद्र प्रसाद ने या SMS Swaminathan ने? तो ये प्रारंभ किया था के एम मुंशी ने। के एम मुंशी ने ये प्रारंभ किया था और ये किया गया था 1950 में और प्रत्येक वर्ष जुलाई के प्रथम सप्ताह में से आयोजित भी किया जाता है। अगला प्रश्न है, नगरीय अधिवास में निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता नहीं मिलती है? तो नगरीय अधिवास में निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता नहीं मिलती है? तो यहाँ पर होगा सामाजिक जो समानता है ये नगरीय अधिवास में देखने को नहीं मिलती है। चलिए, क्योंकि <clears throat> नगरीय जो अधिवास होता है वहाँ पर हम देखते हैं कि कुछ नगरीय समाज के अंदर श्रम विभाजन, सामाजिक असमानता, पेशों का विशेषीकरण आदि की विशेषताएं जो होती है वो हमें वहाँ पर देखने को मिलती है। अगला प्रश्न लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक परितंत्र शब्द का सर्वोत्कृष्ट वर्णन है? कौन सा यहाँ पर एक परितंत्र का शब्द का सर्वोत्कृष्ट वर्णन है? तो यहाँ पर रहेगा जीवों का समुदाय और साथ ही वह पर्यावरण जिसमें वो रहते हैं। ऑप्शन थर्ड जो होगा ये हमारा उत्तर होगा। अगला प्रश्न लेते हैं, पर्यावरण के अजैव अवयव का उदाहरण है। पर्यावरण के अजैव अवयव का उदाहरण है वनस्पति, जानवर, वायु या ये सभी। तो यहाँ पर हमारा उत्तर होगा ऑप्शन थर्ड वायु, क्योंकि जानवर वनस्पति जो हैं ये जैव अवयव हैं, तो अजैव अवयव को यहाँ पर हमें देखना था। अगला प्रश्न है, किसी प्राकृतिक प्रदेश में किसकी समरूपता होती है? तो किसी प्राकृतिक प्रदेश के अंदर समरूपता जो होती है वो होती है वहाँ के जलवायु और प्राकृतिक वनस्पति की। ऑप्शन फर्स्ट जो होगा ये हमारा यहाँ पर सही उत्तर होगा। चलिए अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में से कौन सा जानवर पहले अपने एक तरफ के दोनों पैर आगे बढ़ाता है फिर दूसरी तरफ के दोनों पैर आगे बढ़ाता है? तो वो कौन सा जानवर होता है?
तो वो जानवर जो होता है शेर, बाघ, जिराफ या हाथी, इनमें से हमें यहाँ पर चयन करना है, वो है जिराफ। ऑप्शन थर्ड होगा यह हमारा उत्तर। अगला प्रश्न है, हाथी परियोजना किस वर्ष प्रारंभ की गई? तो हाथी परियोजना जो है ये लागू की गई थी वर्ष 1992 के अंदर और ये जो परियोजना है ये 1992 में प्रारंभ की गई थी। पेरियार, मानस, काजीरंगा, राजाजी कार्बेट और अन्नामलाई आदि अभ्यारण्य एवं राष्ट्रीय पार्क में हाथी परियोजना जो है वो संचालित की जा रही है। चलिए अगला प्रश्न है, पर्यावरण शिक्षण के लिए उपयुक्त कहानी विधि से, पर्यावरण शिक्षण के लिए उपयुक्त कहानी विधि से बालकों की जिज्ञासा की तृप्ति होती है। सेकेंड है बालकों की याददाश्त तीव्र होती है। थर्ड है बालकों में मिलकर कार्य करने की भावना का विकास होता है। फोर्थ है बालकों में पर्यावरण के प्रति जागरूकता पैदा होती है। तो कौन सा उत्तर यहाँ पर रहेगा? तो ये रहेगा बालकों में पर्यावरण के प्रति जागरूकता पैदा होती है। ऑप्शन फोर्थ होगा यहाँ पर हमारा उत्तर। चलिए अगला प्रश्न है, पर्यटन विधि से, तो पर्यटन विधि से बालक को जो ज्ञान मिलता है वह पूर्ण होता है, क्योंकि इस विधि के अंदर बालक जो है वो प्रत्यक्ष अनुभव करते हैं और चीज़ों को वो जीवांत रूप में अनुभव करते हैं, देखते हैं, तो उनका ज्ञान जो होता है वो स्थायी बन जाता है। चलिए अगला प्रश्न है, पर्यावरणीय प्रतियोगिताओं का मुख्य उद्देश्य नहीं है। तो पर्यावरणीय प्रतियोगिताओं का मुख्य उद्देश्य क्या नहीं होता है? तो ये छात्रों को पर्यावरण विषय का विद्वान बनाना, ये मुख्य उद्देश्य नहीं होता है। चलिए अगला प्रश्न है, शिक्षण में प्रयुक्त होने वाले प्रगतिशील संगठन कर्ता का प्रतिमान का प्रतिपादन किसने किया? तो ये किया था ऑप्शन फोर्थ डेविड आसुबेल ने। ऑप्शन फोर्थ होगा यह हमारा उत्तर। चलिए अगला प्रश्न है, पर्यावरण शिक्षा के शिक्षण हेतु अनुदेशनात्मक प्रक्रिया में विभिन्न शिक्षण तत्वों के विश्लेषण तथा व्यवस्था की जाती है, इसके तत्वों में समावेश नहीं है। तो इसके तत्वों में समावेश किसका नहीं है? विद्यार्थियों के व्यक्तिगत झगड़ों का। ऑप्शन थर्ड होगा यहाँ पर हमारा इसका उत्तर। दोस्तों यहाँ पर आज के हमारे पर्यावरण अध्ययन के 30 प्रश्न समाप्त होते हैं। प्रश्न आपको कैसे लगे कमेंट्स करके जरूर बताइएगा और वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। आप हमारे साथ इतने समय तक बने रहे उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. मिलते हैं जल्दी ही एक और नए वीडियो के साथ।